इसके हाल चाल है सभी के हाँ भाई मैं जिन्दा हूँ कहीं गया नहीं हूँ तू जिन्दा है? ये कोई जिन्दगी है वक्त वे वक्त यहाँ वहाँ भटकना मरा हुआ ही समझो फिलोसफी? फिलोसफी खोपड़ी खोल दूगा सल जैसे ही टीम इंडिया वापस एक्शन में आई आपका भाई भी आप सभी के लिए वीडियो लेके आ गया है और आप कोई टैंशन वाली घबराने वाली बात नहीं है अब रेगुलर वीडियोस आती रहेंगी आदे बंदे तो मैच शुरू होने से पहले ही टोस पर सदमे में चलेगे भाई उन्हों टीम की प्लेइंग 11 देखकर सबको लगा भाई ये मैच तो चपक में धना या फिर पर्थ में हो रहा है तीन-तीन फास्ट बोलर खेल रहे है भाई चलो इंडिया की टीम में समझ भी आता है क्योंकि इंडिया के पास फास्ट बोलर है भी ये पांगलादेश वाले तीन फास्ट बोलर क्यों खिला रहा है भाई और इतने में भाई ये सद्वे से भार आपाते हमने इंडिया की बैटिंग देख ली ऐसा लगा भाई किसी ने बीज़िती की हाइलाइट चला दियो गिल भाई साब आप बहुती बढ़िया बैट्स वैनों आप बहुती आगे जाने वाले हो लेकिन प्लीज भाई मेरी हाथ जोड़कर आपसे रिक्वेस्ट है अपनी संगती सुधार लीजिए यार ये कैसे कैसे लोगों के साथ गूम रहे हो भाई इसी का नतीजा है ये ऐसी तुच्ची बोलो पर आउट होना पड़ रहा भाई एक तो हमारे प्लेयर्स का यार भाई चारा ही खतम नहीं हो रहा एक रोहित भाई और दूसरे विराट भाई दोनों 6-6 रन बना के आउट हो रहे है और किस बात की जल्दिया भाई नहीं देखना है इसा भाई चारा सैं चुपे वीडियो भी बनाए इंटर्वियू भी दे बोलिंग भी करे बैटिंग भी करे फिल्डिंग भी करे लेकिन भला हो आईश अन्ना का हमारी नागिनों से जान बचा ली वन्ना चींत भाग दब्ड़ू भाई और आईश अन्ना की जितनी तारीफ करे न वो कम है पर टीम इंडिया ने 376 रन बना दिया भाई जाके देख रिकार्ड में कौन है इंसान है कि बागवान अब तो इतने रन हो गया ना भाई बांगलदेश वाली ये मैच गलती से सपने में भी नहीं जीत पाएंगे कि अपने फास्ट बोलर्स ने अपना काम शुरू करी दिय यहां पर इंडिया और बांगलदेश का टेस्ट में चल रहा है और वहां पर अस्टेलिया और इंगलेंड की ODI सीरीज चल रही है और फिर एक बार ब्लू जर्सी को देखकर ट्रेविस हेड पागल हो गया भाई इसकी कौन सी दुश्मनी चल रहे है ब्लू जर्सी से देखत होप आप सभी को यह वीडियो अच्छी लगी हो अगर यह वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करें शेर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना बिलकुट ना भूले और हाँ आप रेगुलर वीडियो आती रहेंगी टैंशन वाली कोई बात नहीं है